Hello friends, this is me Aman Sharma back again with the new fresh video of Technical Bhopal YouTube channel Today's video is all about Maruti Suzuki Balino आज Maruti Suzuki Balino की अंदर basic accessories का पूरा अपग्रेडेशन हो रहा है जिसमें मैं आपको basic accessories पूरी बताने वाला हूँ अगर आप Maruti Suzuki Balino ले रहा है या कोई भी गाड़ी ले रहा है All-in-one जो है सारी गाड़ियों में कुछ accessories इसी टाइप की लगती है उसका थोड़ा सा module अलग हो जाता है तो वो चीज़ आपकी गाड़ी के उपर depend करती है किस तरीके की पूरी गाड़ी है सेडान है, हैशबैक है, SUV है, MP भी है तो without wasting any more time मैं आपको पुरी गाड़ी की एससेसरी दिखाता हूं कि इस तरीके की हैं तो चलते हैं गाड़ी की तरफ नर्मल एससेसरी में आप जा सकते हैं आई-पॉप के डूरगाट्स की और आपको बहुत सारी वाइड वेराइटी मिलती है को अपके पास ब्राइटी में गाराएंधर में मिलती हैं देख सकते हैं आप बहुत सारी वाइटी थाइज तो यह शीन आप के पास options होते हैं, यह भी अपने डोरगार्ट्स होते हैं अपने उपने तो यह आप चीजे ले सकते हैं तो यह basic accessory दिमाती हैं इसी के बाद जो अपनी बलीनों में लगे हैं वो blind spot से लगे हैं ठीक है तो जो oval shape में अपने circle shape में लगे हैं यह भी अपना blind spot होता है लेकिन यह wide area जो है cover करता है अगर आप sedan में जा रहा है तो आपके पास यह option रहता है यह option रहता है अगर आपके पास a cashback है तो आप अपने जो normal यह होते हैं आवल वाले इसमें जो जा सकते हैं इसमें अपनी प्रेफरेंस को रख सकते हैं अब मैं आपको गाड़ी की तरफ लेकर चलता हूँ किस तरीकी से पूरी accessories fit हुई है वो चीज़ दिखाता हूँ कहां कहां पर fit हुई है तो चलते हैं गा एक बार मैं आपको यह तूर देता हूँ यह बलीनो है सुदू की बलीनो एंड इसके अंदर जो काम हुआ मैं वो वन बाई वन सारी चीज़ आपको बताता हूँ सबसे पहले तो प्रंट से यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर अपने जो बंपर कॉर्णर से वह यहां प पर लगी हुआ है जो की देखने में काफी बटीय लग रही है इसके वाद ऑफना बलीनों के Ed or सोतें हिहां हो धें देखने में काफी बढ़िया लगते हैं देखने में काफी बढ़िये लगती हैं गारी को एक पूरा फ्रवाइड करती हैं पीछे से अगर मैं आपको तो यहाँ पर आपको यह company की तरफ से मिलता यह chrome part यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो diggy chrome है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि अपन नॉर्मली जो बोलते हैं वो यह बोलते हैं कि diggy chrome पट्टी तो इसको जो आप recognize कर सकते हैं देखने में काफी बढ़िया लगता है एक गाड़ी को बढ़िया लुक जो प्रोवाइट करता है तो यह चीज आप देख सकते हैं पीछे के bumper corners हैं वो भी यहाँ पर लगे हुए हैं जो कि front में as it is लगे थे तो back side में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको bumper corners देखने को मिल जाएंगे विथ अपना dual chrome line देख सकते हैं आप वहाँ पर भी dual chrome line है तो पूरा match up हो रहा था है यहाँ पर जो की देखने में काफी बढ़िया लग रहा है यह चीज़ आप देख सकते हैं अंदर सलते हैं तो अंदर की बात करता हूँ अंदर में हमारी 70 matting होती है वो हमारी लगी हुई है प्रॉपर तरीके से तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्रिपिंग एरिया अपने को पूरा मिल जाता है इसमें बीच में मोडेस्टो की यहाँ पर बैजिंग है 90% अपना एरिया होता है यहाँ पर जो कवर करके रखती है काफी बढ़िया रहती है लॉक्स अपने यहाँ पर दिये होते हैं और यह चीज़ आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्रिपिंग के लिए परफेक्ट एरिया जो यह देखने क इसी के साथ यहाँ पर आप देखेंगे तो यह कॉप एसेंजर साइड में है पूरी यह अपनी जो मैगी मैटिंग आती है बीच में यह पूरी खुल जाती है ठीक है इसको आप एजिली क्लीन कर सकते हैं काफी बढ़िया रहता है फ्रेंट से अगर आप देखेंगे तो कु मुझे इंस्टाग्राम पर जरूर से फॉलो कर लिजएगा टेकनिकल भॉपाल ओफिशियल यूजर नीम आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा इंड लिंक आपको जो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसी के साथ दोस्तों मिलेंगे को और न्यू फ्रेश वीडियो में तिल इंटे कर बॉबाए